अब आ जाते हैं, ये कौन सा मेथड है, फीफो। ये होमवर्क में फिर से पहला क्वेश्चन आ गया, नहीं Weighted average मेथड है ना ये। क्वेश्चन चार वेटेड, ये तो करना बनता है। मतलब एक इलस्ट्रेशन वन को लेते हुए इन्होंने काफी सारे क्वेश्चन बोला कर लीजिए, आपका काम हो जाएगा। चलिए Weighted average भी करेंगे, ये न्यू है हमारे सीखने के लिए। सर क्लोजिंग स्टॉक छत्तीस सौ कैसे आया? छत्तीस सौ क्लोजिंग स्टॉक इन सभी को ऐड करके आ गया, इन सभी को ऐड करके, इन तीनों को जो बच गए लास्ट में, ठीक है। चलिए चलिए आपको क्वेश्चन दिख रहा है? बिल्कुल दिख रहा है, क्लियर, ठीक है। करें क्वेश्चन स्टार्ट। तो इलस्ट्रेशन नंबर वन को बेस मानते हुए कह रहा है आपका, वैसे है illustration number four weighted average. चलिए करते जाऊंगा, आपको क्लियर हो जाएगा। कहता है calculate ending of the inventory calculate करना है, सॉरी uh, यहाँ पे कहता है explain the weighted average method under a perpetual periodic. Periodic sir अभी नहीं करेंगे, लास्ट वाले क्वेश्चन में पीरियोडिक या इसी में करके दिखा देंगे, पीरियोडिक अगले वाले में करेंगे, छोड़ो। Ending inventory cost of goods sold एक जनवरी को, ध्यान देना एक जनवरी को, एक एक को, एक एक को हमने, हमारे पास क्या कौन सा बैलेंस है, ओपनिंग। तो पहले की तरह बिल्कुल सेम सेम सेम। अब कितना बैलेंस है, हजार यूनिट यानी बीस हजार। हमने परचेज कर लिया फैब टेन को, तो फैब टेन यानी दस दो को परचेज कर लिया। कितने परचेज किए, पांच सौ। अब यहां कितने रुपए वाले, पच्चीस वाले, तो कितने हो जाएंगे, यानी बारह हजार पांच सौ। अब यहां पे मेन कैच है देखना। अब हमारे पास जो स्टॉक है ना वेटेड में, हजार तो पहले ही थे, खरीद लिए कितने, पांच सौ। तो अब यहाँ पे अलग अलग लिखने की जरूरत नहीं है, सीधा पंद्रह सौ लिखेंगे। पहला पॉइंट, पहला पॉइंट देखिए समझ में आया। यानी पहले क्या करते थे, अलग अलग यूनिट लिखते थे, लेकिन Weighted average में क्या होगा, वो जोड़ देंगे पंद्रह सौ। अब दूसरी बात, दोनों प्राइस को भी ऐड कर दोगे, बीस हजार और बारह, तो कितने हो गए, बत्तीस। हाँ, अब रेट इन दोनों को डिवाइड करके निकलेगा। तो रेट पता है कैसे निकलेगा इस केस में, पहले वाला रेट निकालता हूं, बाकी तो समझ में आ जाएगा। बत्तीस हजार पांच सौ डिवाइडेड बाय पंद्रह सौ, तो देखते हैं।
तो रेट आ गया इक्कीस पॉइंट सिक्स सिक्स, ठीक है। तो इसमें कई बार ऐसा होगा दस पांच रुपए का फर्क भी आएगा, क्योंकि हम सारे पॉइंट्स को नहीं ले रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। फिर से कहता है तेरह मार्च को चार सौ यूनिट खरीद लिया, ठीक है सर, तेरह मार्च को खरीदा, परचेज कितने, चार सौ, कितने रुपए वाले, बाईस वाले, तो कितने हो जाएंगे एटी एट हंड्रेड। अब देखो, अब हमारे पास पंद्रह सौ पहले थे, चार सौ और खरीदे, कितने हो जाएंगे उन्नीस सौ, और टोटल कितना हो गया सर, बत्तीस पांच सौ प्लस में अट्ठासी सौ, यानी इकतालीस तीन सौ। अब रेट इसको इससे डिवाइड कर दो, रेट आ गया इक्कीस पॉइंट सेवन थ्री, ठीक है। अब आपने बीस मार्च को बेच दिया है बारह सौ यूनिट, तो बीस मार्च को बीस तीन को आपने इशू कर दिए, तो ये ब्लैंक रह गया। इशू कितने किए, बारह सौ। अब ये थोड़ा बेचने टाइम पे आसान हो गया, कोई टेंशन ही नहीं लेना। कितने रुपए में बेचना है, इक्कीस पॉइंट सेवेंटी थ्री, बेच दो इंटू में बारह सौ, ये आ गया दो सौ साठ छिहत्तर, ठीक है ना। रुपए दस रुपए बीस रुपए, यहां तक कि सौ रुपए का कई बार फर्क आ जाएगा। यहां कितने बच गए, बारह सौ निकल ही गए, तो सात सौ बचे ना, सात सौ इक्कीस पॉइंट सेवन थ्री, तो सात सौ इंटू में इक्कीस पॉइंट सेवन थ्री। अब यहाँ पे एक समस्या आएगी कि आपका, हम इसको ऐसा कर सकते हैं, वैसे तो मेरा आ गया पंद्रह दो सौ ग्यारह, आप ये भी लिख सकते हो पंद्रह दो सौ ग्यारह, ठीक है, लेकिन इन दोनों का जोड़ तो सेम इकतालीस तीन सौ होना चाहिए, जो बैठेगा नहीं, क्यों, पॉइंट की वजह से। या तो आप ऐसा कर सकते हो इकतालीस तीन सौ में से इतने निकल गए, बाकी बैलेंस यहाँ लिख दो, ताकि आगे आपका आसानी हो जाए, नहीं तो बाकी आप ऐसे भी कर दो तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्लियर है सर, यहां तक बताइए क्लियर है? हम्म, छब्बीस वाला ये, हाँ बिल्कुल, नहीं बारह सौ को इक्कीस पॉइंट सेवन थ्री से मैंने यहां पे इन दोनों को मल्टीप्लाई किया है, ठीक है। चले आगे सर, फिर से सामान पांच सौ बेच दिया है, कब, छह अप्रैल को, छह चार को इशू कर दिए, कितने, पांच सौ, तो टेंशन ही नहीं लेना, इक्कीस पॉइंट सेवन थ्री से बिक जाएगा, तो इक्कीस पॉइंट सेवन थ्री ये अठारह सॉरी दस आठ सौ पैंसठ। बाकी कितने बच गए सर? बाकी बच गए पाँच सौ निकलने के बाद दो सौ इक्कीस पॉइंट सेवन थ्री, दो सौ इंटू इक्कीस पॉइंट सेवन। ये थोड़ा कैलकुलेटिव हो जाता है, लेकिन मेरा मानना है पिछले वाले से आसान है। इसमें ध्यान नहीं रखना कुछ भी आपको कि पहला कौन सा बिकेगा दूसरा कौन सा बिकेगा। फिर 12 मई को आपने खरीदारी कर ली, कितने? 400। सर 12 मई, 12/4 को आपने परचेज कर लिया, परचेज कर लिए कितने? 400। कितने रुपए का यूनिट? 25, यानी हो गए हमारे 10,000। तो अब देखा जाए तो 200 और 400 हो गए टोटल कितने? 600। और हमारा टोटल अमाउंट हो गया 10,000 प्लस में 4346, यानी 14,346। और डिवाइड कर दें अगर 600 से तो रेट आया तेईस रुपए इक्यानवे पैसे, तेईस रुपए इक्यानवे पैसे। अब 12 मार्च के बाद 30 जून को हमने क्या करा? बेच दिया। कब बेच दिया हमने? 30 जून को इशू कर दिया सर 30 जून को। अगर हमने 30 जून को बेच दिया है, कितने बेच दिए हैं 30 जून को? 500 बेच दिए। तो सिंपल सी बात है भैया, 500 किस रेट से जाएगा? तेईस पॉइंट इक्यानवे के, यानी जो पहले वाला रेट होता है उसी से बेचना है। तेईस पॉइंट नाइन वन इंटू पाँच सौ, यानी वन वन नाइन डबल फाइव, ठीक है। अब बचे कितने? 100। कितने? तेईस पॉइंट इक्यानवे। कितने हो गए? तेईस सौ इक्यानवे। क्वेश्चन पूछता है एट द एंड आप क्लोजिंग इन्वेंट्री बताइए, तो क्लोजिंग होगा, सॉरी पहले बताइए कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड क्या होगा? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, साहब कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड तो हमें थोड़ा इधर रख लेना चाहिए इसको, और हमें सेल्स वाले का टोटल दिखा देना है ना, तो इस सभी का टोटल कर देंगे। तो दो सौ साठ छिहत्तर प्लस एक जीरो एट सिक्स फाइव प्लस ग्यारह नौ सौ पचपन, तो ये मेरे पास आ गया फोर एट एट नाइन सिक्स। और अपनी किताब में आप देखेंगे तो फर्क होगा पॉइंट की वजह से, और ज्यादा फर्क नहीं होगा। अब क्लोजिंग स्टॉक में तो भैया क्लोजिंग स्टॉक तो एक ही अकेला है, तो तेईस सौ इक्यानवे आ गया। तो इसको हमें पीरियोडिक से भी करना है और हमें परपेचुअल से भी करना है। तो परपेचुअल से हो गया, पीरियोडिक भी कर ही लेते हैं, झंझट ही खत्म करते हैं पीरियोडिक करके, ठीक है। बताइए कोई डाउट? क्या आ रहा है बुक में आंसर देखिए, कितने रुपए का फर्क आ रहा है। सर मुझे आज sol से रोल नंबर का मैसेज आया है, उसने बार कोड नहीं आया, फिर कैसे लॉगिन करूं? बार कोड बहुत बच्चों का नहीं आया ना अभी, क्या है?
तो आदेश बोल रहे हैं कि लिंक आया हुआ है, लिंक पे क्लिक करके हो जाएगा, ऐसा बताया जा रहा है। इसे अलग-अलग करके सीओजीएस बता दो एक बार। सीओजीएस में क्या होता है, जो इशू वाले का टोटल होता है ना, देखो सीओजीएस क्या होता है बेसिकली, आप देखिए जो इशू वाले का टोटल है, ये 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 सबको टोटल करके सीओजीएस निकलता है, ये रहा। और क्लोजिंग स्टॉक क्या होता है, लास्ट वाले सेक्शन का टोटल कर दो, वो आता है क्लोज। नहीं हो रहा, थोड़ा वेट कर लीजिए, आ जाएगा और आपको फिर दोबारा हो जाएगा। करीब वन वीक का और वेट करना होगा आपको। सर सेल्स वाला ही टोटल क्यों किया? कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड का मतलब ही होता है कि जो सामान बेचा उसकी कॉस्टिंग कितनी है, तो जो सामान बेचा ये सारी कॉस्टिंग ही है, इसलिए सेल्स वाले का टोटल हमने कर दिया है। इसी को पीरियोडिक टर्म्स में करें, करें इसी को पीरियोडिक में। चलिए सेम क्वेश्चन को लेके चलते हैं हम कहां पे सर, पीरियोडिक में। तो सर पीरियोडिक में तो इसकी जरूरत नहीं है, किसकी बात कर रहे हैं सर? पीरियोडिक में इसकी जरूरत नहीं है। चलिए देखते हैं पीरियोडिक। पीरियोडिक बड़ा आसान है और जनरली एग्जाम में पूछा नहीं जाता ये पीरियोडिक वाला। अब आपको पता लग जाएगा क्यों नहीं पूछा जाता। सबसे पहले हम क्या करेंगे, जितने भी परचेज किए इकट्ठा लिख लेंगे। सबसे पहले हम परचेज लिख लेंगे, सारे परचेज को हम एक साथ लिख लेंगे डेट वाइज, ठीक है। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, परचेज को लिखने के बाद एक साथ फिर बेच देंगे और यहां पे लिख लेते हैं इशू, फिर लिख लेंगे नीचे बैलेंस। तो देखिए परचेज के अंदर हमारे पास ओपनिंग स्टॉक था, कब था, एक एक दो हजार नहीं बताया तो एक एक कितने थे हमारे पास, हजार इंटू बीस। तो यहां पे लिख लेते हैं क्वांटिटी, रेट एंड टोटल।
ठीक है। कितने कितने का खरीदा? हजार यूनिट बीस वाले, ठीक है, हजार यूनिट बीस वाले कितने हो गए? बीस हजार। इसके बाद फिर से खरीदा हमने कब? दस फरवरी, दस दो को। कितने यूनिट खरीदे? पाँच सौ यूनिट। कितने वाले? पच्चीस वाले, बारह हजार पाँच सौ। फिर उसके बाद हमने क्या किया? फिर से तेरह मार्च को खरीद लिया। कितने यूनिट? चार सौ यूनिट। कितने वाले? बाईस, यानी एटी एट हंड्रेड। फिर उसके बाद कब खरीदा हमने? मार्च के बाद बारह मई को, बारह पांच को खरीदा। कितने का खरीदा? चार सौ। कितने वाले? पच्चीस वाले, यानी कितने हो गए? दस हजार। इन सभी को टोटल करके एक एवरेज प्राइस निकाल लेंगे। इन सभी को टोटल करके एक एवरेज प्राइस निकाल लेंगे, यानी एक हजार प्लस पाँच सौ प्लस चार सौ प्लस चार सौ, यानी टोटल तेईस सौ यूनिट खरीद चुके हैं इस पूरे क्वेश्चन में। कितने रुपए का? बीस हजार, बारह पाँच सौ, एटी एट हंड्रेड और दस हजार, यानी इक्यावन हजार तीन सौ का। तो रेट आ जाएगा हमारा तेईस सौ डिवाइड करके बाईस रुपए तीस पैसे आ गए, ठीक है, बाईस रुपए। अब इशू जो किए हैं उसको लिख लेंगे। इशू में क्या क्या किए हैं, कब कब इशू किए हैं सर? पहला इशू है बीस मार्च को, बीस तीन को। कितने क्वांटिटी इशू किए हैं हमने? बारह सौ। उसके बाद फिर से हमने इशू किया है छह अप्रैल को, छह चार को। कितने क्वांटिटी इशू किए हैं सर? पांच सौ, यानी इकट्ठा कर लेते हैं पहले हम, ठीक है। इसके बाद क्या करा है तीस जून को, तीस छह को कितने कितने? पांच सौ। तो टोटल कितने हो गए सर? बाईस सौ। और सर बाईस सौ को इसी रेट पे बेच दो इकट्ठे, फोर्टी नाइन, ठीक है। बैलेंस जो बच गया, बैलेंस जो बच गया वो कितने बचे सर? तेईस सौ में से बाईस सौ निकल गए तो बैलेंस कितने बचे? सौ, यही वाला बचा बाईस पॉइंट थ्री जीरो, यानी बाईस सौ तीस। ये हो गया पीरियोडिक। तो पीरियोडिक जनरली एग्जाम में नहीं पूछा जाता, लेकिन है आसान। अब पूछा गया कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, तो जितने का बेचा वो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। पूछा गया एंड ऑफ इन्वेंट्री, तो ये एंड ऑफ इन्वेंट्री हो गया हमारा।
क्या परचेज का कर रखा है? हम्म, हाँ तो कोई दिक्कत नहीं है, आप, मैंने तो यहाँ पे क्लियर बता दिया कैसे करना, और ऐसा कोई इसका फॉर्मेट नहीं है, आप रफली भी कर सकते हो, इसका कोई फॉर्मेट होता नहीं है। हाँ तो नीचे इसने डायरेक्ट कर दिया ना, क्या फर्क पड़ता है। ठीक है, हमने एक फॉर्मेट के अंदर प्रॉपर कर दिया है और इसका कोई फॉर्मेट है नहीं। ये लो, इतना ये हो गया और ये थोड़ा और सजा दिया, लो तीन पॉइंट हो गया। ये अलग अलग कर सकते हो, अलग टुकड़ा ये, अलग टुकड़ा ये, अलग टुकड़ा ये। ठीक है सर, इसका कोई फॉर्मेट नहीं, इसका कोई फॉर्मेट नहीं होता। अगर फीफो भी होता तो हम सारे जोड़ लेते और फिर उसके हिसाब से इकट्ठा कर लेते, लेकिन फीफो में क्या होता, हम ऐसे एवरेज वाला रेट नहीं निकालते, पहले ऐसे करके एक एक करके निकालते जाते हैं हम। यानी पहले रिसिप्ट परचेज वाला लिख लो और फिर बेचते टाइम पे इकट्ठा करके फीफो लिफो करते जाओ आप। ठीक है, तो ये हो गया हमारा कौन सा पीरियोडिक।